Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दिवाली डेकोरेशन का एक और बहुत ही अमेजिंग आइडिया। और इस क्राफ्ट को बनाने के लिए आपको कोई भी बाहर से एक्स्ट्रा सामान लाने की ज़रूरत नहीं है। घर में जो चीज़ें अवेलेबल हो उससे आप इसे तैयार कर सकते हैं। आज हम दिवाली के लिए शुभ लाभ बनाने वाले हैं और इनको बनाने के लिए यहाँ पे हमने सीडी, छोटे-छोटे कार्डबोर्ड के पीसेस, बैंगल्स और साटन रिबन, इन सब का ही यूज़ किया है। जैसे आप देख सकते हैं एकदम मार्केट जैसा लग रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल हैंगिंग है, बहुत ही इजीली आप इसको रेडी कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी। इसके लिए यहाँ पे आप शुभ लाभ का कोई भी स्टिकर यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे पास एक इस तरीके का पैटर्न था, एक कार्डबोर्ड का पीस, डेकोरेटिव सा कार्डबोर्ड का पीस था जिस पे लाभ लिखा हुआ है, मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी स्टिकर ले सकते हैं। साथ में सीडी है और सीडी के अकॉर्डिंग ही हमने चार्ट भी कट करके रखा हुआ है व्हाइट कलर का। ये छोटे-छोटे कार्डबोर्ड के पीसेस को मैंने साटन रिबन से कवर किया है। यहाँ पे आप ऊन का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो काफ़ी टाइम कंज्यूम करेगा, तो साटन रिबन से करेंगे तो जल्दी भी हो जाएगा और काफ़ी शाइन भी करेगा ये। यहाँ पे देखिए मैंने येलो, रेड, ऑरेंज, ग्रीन काफ़ी कलर्स के साटन रिबन का यूज़ किया है। साथ में ये येलो और रेड कलर के हाफ कटेड बीड्स हैं। और ये देखिए बैंगल का पूरा मैंने यहाँ पे लुक चेंज किया है। बैंगल के ऊपर हमने गोटा लपेटा था, साथ में ही गोल्डन कलर की बॉल चेन है और आप कोई भी लटकन भी यूज कर सकते हैं इसके साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए देखिए यहाँ पे हमने निडल और थ्रेड लिया और उसके बाद मैंने मोतियों को पिरोया है इसके अंदर। साथ में हमने एक बैंगल भी कनेक्ट की है यहाँ पे। बैंगल को भी मैंने खुद ही डेकोरेट किया था। एक सिंपल सी बैंगल थी जिसके ऊपर पहले रेड साटन रिबन लगाया, फिर इसके ऊपर गोटा हमने लपेट दिया। आप यहाँ पे ऊन भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए ये जितने बीड्स अभी मेरे पास घर में अवेलेबल हो पाए मैंने उनका यूज़ किया है। और साथ में देखिए ऊपर की तरफ यहाँ पे हमने किस तरीके की रिंग लगाई है, क्योंकि इसी के थ्रू जो है वॉल और डोर्स पे आप इसको हैंग कर सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ पे सीडी के ऊपर एक पैटर्न क्रिएट कर लेते हैं इसके साथ अटैच करने के लिए। तो ये मैंने देखिए सीडी ले ली है और अब इसके ऊपर ये जो हमने बैंगल के ऊपर गोटा लपेटी थी उसको मैं पेस्ट कर रही हूँ। Here I am using Fevicol, you can even use fabric glue और फेविबॉन्ड। ये हम लाभ वाला जो स्टिकर है इसको अप्लाई कर देंगे।
और अब इसके अराउंड पे यहाँ पे बॉल चेन लगानी है। बॉल चेन मैं गोल्डन कलर की ले रही हूँ। आप यहाँ पे इंडिविजुअली एक एक स्टोन भी लगा सकते हैं या स्टोन चेन का भी यूज़ कर सकते हैं। अभी जो लैब है इसकी भी बाउंड्री दे देते हैं गोल्डन कलर की बॉल चेन का यूज़ करके। ये देखिए, मैंने यहाँ पे फेविकॉल ऑलरेडी अप्लाई कर लिया था। फ्रेंड्स, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये हैंगिंग आपको कैसा लगा। और अब जो हमने छोटे छोटे यहाँ पे कार्डबोर्ड के पीस पे साटन रिबन लपेट के तैयार किए थे पैटर्न, उनको एक एक करके यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए, मैं एक एक करके इनको चिपका रही हूँ इस तरीके से। पूरे पे सेम वही चीज़ करनी है, एक एक करके सबको हमने यहाँ पे पेस्ट कर लिया है। और अब जो मैंने आपको येलो और रेड कलर के हाफ कटेड बीड्स दिखाए थे, उनको हम इनके बीचों बीच यानी कि सेंटर पे पेस्ट करेंगे। तो चलिए अब डेकोरेट करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने वही बीड्स ले लिए हैं, ग्लू भी अप्लाई कर दिया है और अब एक एक करके इन सबको यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। आप यहाँ पे डेकोरेशन के लिए पूरा मटेरियल अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो सामान आपके पास अभी घर में अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए ये पूरा इस तरीके का लुक दे रहा है। अब मैंने आपको कुछ लटकन भी दिखाए थे शुरुआत में, उनको हम इसके साथ कनेक्ट करेंगे। ये देखिए ये वो लटकन थे, तो मैं इसके बैक पोर्शन से कनेक्ट होते हुए इन लटकनों को लगा दूंगी। और हमने थ्रेड में पिरो के कुछ इस तरीके से ये हैंगिंग वगैरह भी रेडी किया था, ये भी हमने ऊपर की तरफ से कनेक्ट कर दिया है। और ये हमारे शुभ लाभ दोनों बन के तैयार हैं, जो आप इस दिवाली पे आराम से यूज़ कर सकते हैं अपने होम डेकोर के लिए। I hope ये आपको दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे होंगे। कोई कह ही नहीं सकता कि ये हैंडमेड है, आपने इनको खुद बनाया है, एकदम मार्केट जैसे लग रहे हैं। इनका लुक भी काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस को डेली देखने के लिए। And don't forget to follow me on my Instagram. मेरे इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। एंड ये शुभ लाभ के हैंगिंग आप लोग इस बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बाय।